Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे हम चैप्टर नंबर टेन की। लूसेंट की सीरीज़ कर रहे हैं एमसीक्यू के थ्रू और चैप्टर वाइज आपकी ये सीरीज़ चल रही है कि जितने भी चैप्टर दिए गए हैं लूसेंट में, चाहे वो एंशियंट हिस्ट्री से हो, मेडाइवल से हो या मॉडर्न से, वो हम यहाँ पे कंप्लीट कर रहे हैं। जितना भी लूसेंट का कंटेंट रहेगा इसमें, चाहे मिसलेनियस क्वेश्चन आए, चाहे आपके स्टैटिक जीके आए या साइंस आए, हिस्ट्री आए, जो भी होगा वो हम ऐसे ही एमसीक्यू के थ्रू क्या करेंगे, यहाँ पे कवर करेंगे। टेंथ नंबर चैप्टर है सल्तनत काल है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और बहुत बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन इसमें आपको मिलेंगे और मज़ा भी आएगा करते हुए। इससे पहले हमने क्या किया है, एंशियंट हिस्ट्री कंप्लीट कर चुके हैं और इसके अलावा हम क्या कर सकते, क्या कर चुके हैं, प्री मेडाइवल जो पीरियड है हमारा, पूर्व मध्यकाल, जिसमें उत्तर भारत और दक्षिण भारत दोनों के हम चैप्टर कवर कर चुके हैं। चैप्टर नंबर टेन से पहला क्वेश्चन है, गजनी का वह प्रथम शासक कौन था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण कर सुल्तान कहलाने वाला प्रथम शासक बना। सीधी सीधी बात है कि ऐसा कौन सा शासक था जिसने अपने आप को सुल्तान की उपाधि दी थी और ये गजनी का शासक था। आ, हाँ, गजनी का शासक था, इसका नाम था महमूद गजनवी। इसने अपने आप को सुल्तान कह के बुलाया था। महमूद गजनवी के सभी आक्रमण 1000 से 1026 ईस्वी के पूर्व के बीच में सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था? आपको सभी को पता है कि इसने सत्रह बार आक्रमण किया था। सत्रहवीं बार जो आक्रमण किया था वो 1025 1026 इस ईयर में किया था और ये क्या था, सोमनाथ मंदिर जो हमारा है उस पर आक्रमण किया था। बहुत ज़्यादा लूटपाट मचाई थी, यहाँ से सोना लूट के ले जाते थे अपने ईरान में। तो ध्यान रखिएगा, जो मोहम्मद महमूद गजनवी है, इन्होंने देखो 1000 ईस्वी से लेकर 1026 ईस्वी तक लगातार आक्रमण किए और ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण आक्रमण है सोमनाथ मंदिर का, 1025-26 में ही हुआ था। महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण का उद्देश्य क्या था, क्यों करते था, क्यों करता था ये आक्रमण? तो इसका उद्देश्य था मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना। इसको धन चाहिए था, यहाँ से लूटपाट करके ले जाता था। महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण के समय भारत आए विद्वान अलबरूनी ने किस महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना की? आप सभी को पता होना चाहिए कि अलबरूनी ने जो ग्रंथ लिखा था उसका नाम था किताबुल हिंद। दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? उनके दरबार में कौन सी भाषा में राजकाज की जो भाषा थी या प्रशासनिक जो भाषा थी वो आपकी फारसी थी। नेक्स्ट है, आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। आगरा नगर की जो स्थापना है वो सिकंदर लोदी के द्वारा की गई है। लोदी वंश में जो सिकंदर लोदी रहा है उन्होंने आगरा वंश, आगरा नगर की स्थापना की थी। ऐसा कौन सा दिल्ली का सुल्तान था जिसकी मृत्यु चौगान पोलो खेलते हुए हो गई थी? तो ये भी आपको पता होना चाहिए, कुतुबुद्दीन ऐबक जो है ये पोलो खेलते हुए, चौगान जिसको हम बोलते हैं उसको खेलते हुए इसकी डेथ हो गई थी। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया? ये भी कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया, ऑप्शन नंबर ए। तराइन की पहली लड़ाई आप सभी को पता है ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे पहली लड़ाई और दूसरी लड़ाई। तराइन जो है एक तरावड़ी गांव है करनाल में, जो हरियाणा से बिलोंग करते हैं उनको बहुत अच्छे से पता है, और जो बाहर से पढ़ रहे हैं तो उनको मैं बता दूं, कुरुक्षेत्र और करनाल इन दोनों के बीच ना एक गांव है और ये तरावड़ी बोला जाता है वैसे इस गांव का नाम। अगर आप रेलवे स्टेशन पे जाओगे तो तरावड़ी लिखा मिलेगा। तराइन भी आ जाता है, तराई भी आ जाता है, तरावड़ी भी आ जाता है। तो तराइन की पहली लड़ाई ग्यारह सौ इक्यानवे में किसके बीच हुई थी, आप सभी को पता होगा। पृथ्वीराज चौहान जो मूवी आई थी उसमें बहुत डिटेल से ये चीज़ बताई गई है। मोहम्मद गोरी और जो पृथ्वीराज चौहान है, इन दोनों के बीच पहली लड़ाई हुई थी जिसमें पृथ्वीराज चौहान विजयी हुआ था। लेकिन बाद में संयोगिता के प्रेम में आकर इन्होंने विवाह कर लिया था और ये प्रेम विलास में डूब गए थे। और बाद में जब मोहम्मद गोरी ने दूसरी लड़ाई लड़ी थी ग्यारह सौ बानवे में, एक साल बाद, तब यहाँ पे पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया गया था। मोहम्मद गोरी विजयी हुए थे और इन्होंने ही क्या क्या किया था, कुतुबुद्दीन ऐबक को बैठा दिया था अपने यहाँ पे। निम्न में से किस खिलजी शासक ने दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने ही ससुर की हत्या कर दी थी? अगर आपने पद्मावती मूवी देखी है तो ये भी बहुत अच्छे से देखा होगा। अलाउद्दीन खिलजी जो है उसने राजगद्दी उसको इतनी प्यारी थी कि भाई अप राजगद्दी को प्राप्त करने के लिए, जैसे देखो ऐसे नहीं कहेंगे कि ये इसने ही ऐसा काम किया है, क्योंकि राज सिंहासन के लिए अपने भाई को भी मारा है, ससुर को मारा है, चाचा को मारा है, सबने मारा भाई। जैसे अशोक ने मारा था सुशीम को, अपने भाई को। अलाउद्दीन खिलजी ने यहाँ पर अपने ससुर की हत्या कर दी थी। पद्मावती मूवी में बहुत डिटेल से ये चीज़ दिखाई भी गई है। रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? ये बेटी थी इल्तुतमिश की। मोहम्मद गोरी विजित क्षेत्रों की देखभाल के लिए निम्न में से किस विश्वसनीय जनरल को छोड़कर गया था? मोहम्मद गोरी ने जो भी प्रदेश जीत लिए थे, जिन पर विजय प्राप्त कर ली थी, और फिर बाद में जब युद्ध जीत लिया था, तराइन का सेकंड युद्ध, पृथ्वीराज चौहान को जब हरा दिया गया था, बंदी बना लिया था, उनकी आंखें फोड़ दी गई थी, उसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक को छोड़ गया था कि भाई अब ले तू इसको संभाल राजगद्दी को, तो विश्वसनीय जनरल थे ये इनके, इनको छोड़ गया था। किसके शासनकाल में सबसे ज़्यादा मंगोल से आक्रमण हुए? मंगोल से जो आक्रमण हुए, मंगोली आक्रमण हुए, वे हुए अलाउद्दीन खिलजी के दरबार शासनकाल में। अलाउद्दीन खिलजी वो हैं जिन्होंने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने ससुर की हत्या कर दी थी। तराइन के द्वितीय युद्ध में किसको पराजित किया? ये युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे में। तराइन का पहला युद्ध हुआ था आपका, जैसे ग्यारह सौ बानवे है भाई ये, इलेवन नाइन्टी टू, पता नहीं क्यों नहीं लिखा जाता इससे, इलेवन नाइन्टी टू तराइन का दूसरा युद्ध। पहला युद्ध इलेवन नाइन्टी वन, सेम है, आदमी नहीं बदलेंगे, गोरी और पृथ्वीराज चौहान। पहले में पृथ्वीराज चौहान जीता, दूसरे में हारा। तो यही पूछा है किसने युद्ध में किसने किसको पराजित किया, तो मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हराया था। सन तेरह सौ उनतीस, अब यहाँ पे देखो पानीपत के युद्ध भी आएंगे, पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ सत्ताईस, सत्रह सौ इकसठ, वो भी आएंगे। सन तेरह सौ उनतीस और तीस के बीच किसके किसने तांबे के सिक्के के रूप में प्रमाण स्वरूप मुद्रा सांकेतिक जो टोकन करेंसी है वो चलाई थी? ये आप सभी को पता है कि ये एक पगला सुल्तान था, पढ़ा लिखा पगला बोला जाता था इसको, मोहम्मद बिन तुगलक है ये।
दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण कहा है? विरोधी का मिश्रण मतलब विरोध भी किए और बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट रहे हैं इनके शासनकाल में, तो मोहम्मद बिन तुगलक ही हैं ये। लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? देखो इन्होंने टोकन करेंसी जो चलाई थी ना, लोग अपने ही घर पे करेंसी बनाने लगे थे, सारा इनका राजकोष खाली हो गया था, पागल थे। इन्होंने दौलतापुर से दिल्ली, दिल्ली, दिल्ली से दौलतापुर, ऐसे भी इन्होंने दौलताबाद, इन्होंने अपनी कैपिटल को ट्रांसफ़र किया था। आने जाने में ऑब्वियसली भाई सैनिक भी मर जाते हैं, प्रजा भी मर जाती है, हाथी घोड़े भी होते हैं, तो इस पर भी इनका बहुत सारा कन्फ्लिक्ट रहा इन चीज़ों को लेकर। लोधी वंश का अंतिम शासक था आपका इब्राहिम लोधी, और जो नींव डाली थी वो बहलोल लोधी ने डाली थी। इनाम भूमि किसे कहा जाता है? इनाम भूमि कहा जाता है किसे दिया जाता था? ये कोई विद्वान होता था या धार्मिक व्यक्ति होता था तो उसको इनाम में भूमि दी जाती थी। उत्तरी भारत की पहली महिला शासक, दिल्ली पर राज करने वाली पहली महिला शासक कौन थी? ये रजिया सुल्तान थी, आप सभी को पता होगा। दिल्ली के पहले सुल्तान जिसने, जिन्होंने दक्षिणी भारत को पराजित करने का प्रयास किया था, मतलब उत्तर भारत पे तो इजीली सब विजय कर लेते थे, लेकिन दक्षिण भारत पर विजय प्राप्त करने का जो श्रेय है या प्रयास किया था वो अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। देखो पूर्णतः नहीं हुआ, प्रयास किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? ये क्वेश्चन भी आता है, और ये स्टैटिक ही मान लो कि भाई ये फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं, स्टैटिक तो क्या फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं, आपको as it is you have to be learn it. तो जो इब्न बतूता है वो मोरक्को से आया था। भारत पर प्रथम तुर्क आक्रमण, तुर्क आक्रमण करने वाला ये महमूद गजनवी ही था, तुर्की था। उसके बाद निम्न में से कौन अपने को बुत शिकन या मूर्ति भंजक कहता है? तो आप सभी को पता है जो महमूद गजनवी है ये मूर्तियां तोड़ता था सोने की, यहाँ से सोना लूट के ले जाता था। सत्रह आक्रमण किए लगातार, गजनी वंश का था, तो गजनी शासक था ये, और ये अपने आप को बुत शिकन या मूर्ति भंजक कहता था। महमूद गजनवी ने कौन सी उपाधि ली थी? एक तो इसने बोला था अपने आप को साम्राज्य का दाहिना हाथ हूँ मैं और मुसलमानों का संरक्षक भी हूँ, तो यामीन उद्दौला और अमीन उल मिल्लत। तो यामीन उद्दौला और अमीन उल मिल्लत ये दोनों उपाधि महमूद गजनवी ने अपने आप को धारण की थी। महमूद गजनवी ने भारत में पहला आक्रमण किस राज्य के विरुद्ध किया था? तो पहला जो आक्रमण किया था ये किया था हिंदू शाही या ब्राह्मण शाही के विरुद्ध ये पहला आक्रमण किया था भारत में, हिंदू शाही या ब्राह्मण शाही। हिंदू शाही राजधा-, राज्य की राजधानी क्या थी? हिंदू शाही एक राज्य था, उसकी राजधानी थी जहां पर सबसे पहले महमूद गजनवी ने आक्रमण किया था। इसकी राजधानी थी उद्भांडपुर, ओहिंद या वोहिंद। महमूद गजनवी का भारत में अंतिम आक्रमण किसके विरुद्ध हुआ था? जाटों के विरुद्ध हुआ था और हार कर भागा था यहाँ से, ठीक है, जाटों ने इसको आगे नहीं बढ़ने दिया था। हिंदू शाही राज्य का कौन सा शासक तुर्कों से बार बार पराजित होने के कारण ग्लानिवश आत्मदाह कर लिया था, मतलब सुसाइड कर ली थी। ये अपने आप को बहुत ही हीन क्षमता का समझने लगे थे और बार बार हार रहे थे तुर्कों से। ये थे हमारे Jaipal, option number A. Next यहाँ पे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, महमूद गजनी किस वंश का था? तो महमूद जो गजनी था वो था यामिनी वंश का, ठीक है। महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाले इतिहासकारों में कौन शामिल नहीं था? किताब उल हिंद आया था जिसका लेखक है अल, अलबरूनी आया था जिसने किताब उल हिंद लिखी थी। फिर आपका लेखक उतबी आया था जिसने तारीख ए यामीन लिखी थी। फिर आपके लेखक वहकी आए थे जिसने तारीख ए सुबुक्ति सुबख्तगीन लिखी थी। तो ये तीनों आए थे, लेकिन जो फिरदौसी के लेखक थे शाहदा शाहनामा सॉरी शाहनामा के जो लेखक थे फिरदौसी, वो नहीं आए थे। दोबारा से कर लेते हैं। महमूद गजनी के साथ कुछ हिस्टोरियन भी आए थे जिन्होंने अपनी पुस्तक लिखी, जैसे अलबरूनी आया उसने लिखी किताबुल हिंद, उतबी आया तारीख यामीनी लिखी, वहाकी आया जिसने तारीख सुबुक्तगीन लिखी, लेकिन फिरदौसी नहीं आया और उसने पुस्तक लिखी है शाहनामा। नेक्स्ट है, महमूद गजनवी के आक्रमण के परिणाम स्वरूप कौन सा शहर फारसी संस्कृति का केंद्र बन गया था? तो ये बन गया था लाहौर, जो अभी पाकिस्तान में है। निम्न में से किसने ढोल की तेज आवाज के साथ एक महिला का अपने पति की चिता के साथ स्वत को जला लेने के दृश्य का भयानक चित्रण किया है? इब्न बतूता मोरक्को से आया था। उस टाइम पे देखो इसने क्या कहा है कि ढोल नगाड़े बज रहे थे और एक जो महिला है उसके अ, उसके पति की जो है वो डेथ हो गई थी और वो उसी चिता में अपने आप को जला लिया था उसने। तो इन दृश्यों का भयानक चित्रण किसने किया है? इब्न बतूता ने किया है, जो कि मोरक्को से आया था। मतलब कहने का ये है, सती प्रथा को बता रहा है ये। भारत में मुस्लिम राज का संस्थापक माना जाता है किसको? मुस्लिम राज की जो नींव डाली थी वो डाली थी मोहम्मद गोरी ने। गोरी कौन है? जो पृथ्वीराज चौहान से हारा था तराइन के पहले युद्ध में ग्यारह सौ इक्यानवे में, जो अपना शासक या जनरल किसे छोड़ के गया था? कुतुबुद्दीन ऐबक को। किसने इक्तादारी प्रथा चलाई थी? इक्तादारी की प्रथा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये चलाई थी इल्तुतमिश ने। लाख बख्श के नाम से किसको जाना जाता था? कुतुबुद्दीन ऐबक, जो हमारी कुतुब मीनार है ना, इसी ने निर्माण कराया था। बाद में जो दो मंजिल बनाई वो इल्तुतमिश ने बनाई थी। तेरहवीं सदी में सेना का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? तो ये होता था खान। भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? गुलाम वंश का संस्थापक जिसको हम बोलते हैं स्लेव डायनेस्टी, इसके संस्थापक रहे हमारे कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि मोहम्मद गोरी अपने जनरल के रूप में उनको यहाँ पे राज शासन दे गए थे। कुतुब मीनार के कार्य को किसने पूरा किया? देखो निर्माण शुरू किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, लेकिन पूरा किसने किया? ये इल्तुतमिश ने किया। निम्न में से दिल्ली का पहला तुगलक सुल्तान ये गयासुद्दीन तुगलक है, यही पूछना जा रहा है तुगलक डायनेस्टी की नींव किसने डाली, तो गयासुद्दीन तुगलक। पंजाब के हिंदूशाही राजवंश को किसने स्थापित किया था? ये किया था कल्लर ने। तो पंजाब का जो हिंदूशाही राजवंश था, जहाँ पर आ, क्या हुआ था, महमूद महमूद गजनवी ने पहला आक्रमण किया था हिंदू शाही या ब्राह्मण शाही, तो ये कल्लर लोगों ने स्थापित किया था। वह रोमन सम्राट ऑगस्टस की भांति भांति सावधान था कि वह दूसरों की तरह शक्तिशाली न लगे और वह दूसरों के स्तर से अधिक न लगे। ये कथन किसका है? देखो, वह रोमन सम्राट अगस्टस की भांति सावधान था, मतलब सचेत था कि वो दूसरों की तरह शक्तिशाली नहीं लगना चाहिए और वो दूसरों के स्तर से अधिक भी नहीं लगना चाहिए। ये कथन था बहलोल लोदी का। अलबरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार थे? तो ये महमूद गजनवी के साथ आए थे, अभी हम पढ़ के भी आए हैं। ये हमें क्या करना है, मिलान करना है। निजामुद्दीन औलिया, इसने क्या किया था कि नियंत्रित दाम व राशन की दुकानें शुरू की। मलिक काफूर ये सूफी संत थे। अलाउद्दीन खिलजी ये दास राजवंश को उखाड़ फेंका था, दास वंश की स्थापना करके। और फिर कह रहा है कि जलाउ जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ये हजार दिनारी भी कहलाता था। एक बार आप देख लीजिए आंसर, फिर मैं करा देती हूँ। यहाँ पर जो ऑप्शन रहेगा वो कैसे रहेगा, देखो निजामुद्दीन औलिया ये हमारा सूफी संत था। फिर यहाँ पर मलिक काफूर बोले तो मलिक काफूर को हजार दिनारी भी कहते थे। अलाउद्दीन खिलजी इसने नियंत्रित दाम व राशन की दुकानें शुरू की थी और जलालुद्दीन फिरोज खिलजी इसने दास वंश को उखाड़ फेंका था। तो आपके ऑप्शन रहेंगे टू फोर वन थ्री। दोबारा देख लेते हैं। निजामुद्दीन औलिया सूफी संत बोला जाता था। मलिक काफूर ये पद्मावती में आपने देखा भी होगा, हजार दिनार में इसको लेके आया था अलाउद्दीन खिलजी खरीद के, तो मलिक काफूर को हजार दिनारी बोला जाता था। अलाउद्दीन खिलजी इसने दाम और राशन की दुकानें शुरू की थी, शुरुआत की थी। और जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ये दास राजवंश को उखाड़ फेंका था। तो ऐसे कर लीजिए दो चार एक तीन। नेक्स्ट है, कौन सा शासक गुलाम राजवंश से संबंधित है? मतलब कौन सा शासक दास जिसने गुलाम वंश में था, तो ये थे इल्तुतमिश। दक्षिण अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में आया था? ये आया था मोरक्को से मोहम्मद बिन तुगलक के। इन्होंने इन्होंने ही चित्रण किया है कि एक एक महिला के पति की चिता जल रही थी और उसमें महिला खुद ही स्वतः जल गई, इसका भयानक चित्रण भी किया है इब्न बतूता, जो कि एक आ, क्या थे, मोरक्को या अफ्रीकी यात्री बोल सकते हैं, मोरक्को से आए थे। महमूद गजनवी ने कितनी बार आक्रमण किए थे? सत्रह बार। सबसे फेमस आक्रमण है आपका सोमनाथ का मंदिर, और ये लूटपाट करते थे, मूर्ति भंजक कहते थे अपने आप को। और दूसरा क्या था, बह बहम शीतक कुछ ऐसा था। और क्या बोलते हैं, फिरदौसी नहीं आया था, शाहनामा का लेखक फिरदौसी इनके साथ नहीं आया था, इतिहासकार। बाकी आगे चलते हैं, किसने अपने आप को खलीफा घोषित किया है? ये किया है मुबारक शाह खलजी ने। खलजी ध्यान रखिए, खलीफा घोषित करने वाला जो शासक है वो मुबारक शाह खलजी है। लोधी वंश का संस्थापक बहलोल लोधी है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, अभी हम ऊपर भी पढ़ के आए हैं, बाजार और मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। राज्य संबंधों में उलेमा के दखल का विरोध किस सुल्तान ने किया था? कि राज्य के संबंध में कोई उलेमा का दखल नहीं होना चाहिए, ये किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। दक्षिण भारत पर विजय आक्रमण करने का या विजय प्राप्त करने का प्रयास भी अलाउद्दीन खिलजी ने था। ये वही हैं जिन्होंने अपने ससुर को मारकर राजगद्दी को आ, क्या किया था, हासिल किया था। इन्हीं के काल में क्या था आपका, मलिक काफूर था जिसे हजार दिनारी बोला जाता है। अली अल बरूनी द्वारा रचित पुस्तक किताब उल हिंद या तारीख उल हिंद में किन विषयों की समीक्षा की गई है? किस किस विषय के बारे में बताया गया? भारतीय गणित के बारे में, भारतीय इतिहास भूगोल के बारे में और खगोल विज्ञान दर्शन। तो ये सारी चीज़ें अलबरूनी अलबरूनी ने जो इनकी किताब है तारीख उल हिंद, इसमें या किताब उल हिंद दोनों का एक ही नाम है, किताब उल हिंद बोलो या तारीख उल हिंद, इन तीनों का वर्णन किया है। अलबरूनी का पूरा नाम क्या था? अलबरूनी का पूरा नाम था भाई अबू रेहान मोहम्मद। ध्यान रखिएगा, अबू रेहना रेहान मोहम्मद। अलबरूनी के अकॉर्डिंग अत्यंत जो होता है चतुर्वर्ण के नीचे का भाग, इसमें क्या क्या शामिल थे? मतलब जो हमारे <clears throat> ब्राह्मण थे, क्षत्रिय थे, वैश्य थे, शूद्र थे, चतुर्वर्ण के भी नीचे के भाग में क्या क्या आते थे? धोबी, मोची, जादूगर, डालिया, डाल बनाने वाला, नाविक, मछुआ, व्याधा, जुलाहा, ये सारे आते थे। ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। ग्यारहवीं सदी के भारत का दर्पण किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है, ग्यारहवीं शताब्दी की बात कर रहे हैं भाई, एक हज़ार से लेकर एक हज़ार छब्बीस, और क्योंकि ग्यारहवीं शताब्दी पूरी आएगी यहाँ तक आपकी ग्यारह सौ तक, तो फिर इसे भारत का दर्पण किसने कराया है? ये कराया है किताब उल हिंद में अलबरूनी ने, या तारीख उल हिंद बोल लो। वहिंद का युद्ध एक हज़ार आठ नौ निम्न में से किसके बीच हुआ? ये हुआ महमूद गजनवी और आनंदपाल के बीच। दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान जिसने स्थायी सेना रखनी शुरू की थी, ये की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के बारे में कौन से विचार सही हैं? अलाउद्दीन खिलजी ने अनाज के दाम नियमित किए थे, राशन की दुकानें अभी हम पढ़ के भी आए थे। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें तो अलाउद्दीन खिलजी पहला ऐसा सुल्तान है जिसने सैनिकों को नकद वेतन किया, स्थायी सेना रखी, नकद वेतन भी दिया। उसके बाद यहाँ पे बात करें तो अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में किसानों द्वारा दिए गए भू राजस्व का अंश फसल के आधे तक बढ़ा दिया, मतलब एक बटा दो कर दिया था, आधा हिस्सा देना पड़ेगा। तो ध्यान रखिएगा सभी सही हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं दिल्ली के निम्न सुल्तानों में से किसने तैमूरी शासक मिर्जा शाहरुख के अधिराज्य में आना स्वीकार किया था? ये किया था खिज्र खां सैयद ने। तैमूर के जो शासक थे मिर्जा शाहरुख, उनके अधिराज्य में आना स्वीकार किया था कौन से सुल्तान ने? खिज्र खां सैयद ने। गुलरुखी के उपनाम से कविताएं कौन लिखा करते थे? गुलरुखी के नाम उपनाम से कविताएं लिखा करते थे सिकंदर लोदी, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं रजिया सुल्तान के बारे में गलत बताना है। इल्तुतमिश ने वंशानुगत राजतंत्र स्थापित करने की कोशिश की और पुत्रों की अयोग्यता होने के कारण अपनी बेटी को उत्तराधिकारी मनोनीत किया। मुस्लिम पहली मुस्लिम शासक है ये, क्योंकि पहली मुस्लिम महिला शासक है, सॉरी महिला शासक मतलब पहली ऐसी महिला या पहली ऐसी मुस्लिम जो कि एक महिला के तौर पे इन्होंने शासन किया। इल्तुतमिश की बेटी थी, बेटे अच्छे नहीं थे, अयोग्य नहीं थे, इनएलिजिबल थे या नॉन एलिजिबल थे, तो अपनी बेटी को बैठा दिया। 1236 में जनता के सक्रिय सहयोग से रजिया सुल्तान दिल्ली की सुल्तान बनी। उसने हबशी सरदार मलिक याकूत को नायम, नायब ममलिक के पद पर नियुक्त भी किया, बिल्कुल सही है। रजिया ने सबसे पहले तुर्क सामंत वर्ग की शक्ति को सुदृढ़ता प्रदान करने की घोषणा की और कोशिश की और गैर तुर्की शासन को नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। और कैथल में इनकी मृत्यु हुई थी और मकबरा भी वहीं पे बनाया गया, इनको मार दिया गया था। निम्न में से कौन सा कथन बलबत, बलबन के बारे में असत्य है? तो सारे सही हैं। चालीसा दल चहलगानी इसी ने, इससे संबंधित सामंतों का दमन किया। उसके बाद कानून और व्यवस्था की भलाई के लिए, बहाली के लिए लोह और रक्त की नीति अपनाई। एक तो ध्यान रखना, चहलगानी का दमन हुआ, लोह और रक्त की नीति अपनाई और दीवानी अर्ज की स्थापना भी की केंद्रीय सैन्य विभाग में। तो ये सारे सही हैं, इनमें कोई गलत नहीं है। आपको दिल्ली पर शासन करने वाले को देखो, मैं आपको ये ना, और ये ट्रिक सभी को पता होती है, मेरे को तो तब से याद है जब, हाँ मैं मतलब जब मैंने पहली बार कोचिंग ली थी तो ये ट्रिक जो है गुड़ खा तसले में गए से आया गुलाम वंश, ये वही मोहम्मद गजनवी, मोहम्मद गोरी वाले का, ठीक है। उसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक को छोड़ गया। फिर आया खिलजी वंश, अलाउद्दीन खिलजी। फिर आया तुगलक वंश, गयासुद्दीन तुगलक। फिर आपका आया सैयद वंश, फिर आपका आया लोधी वंश और फिर आपका आया मुगल। तो देखो मुगल तो इसमें आएगा नहीं, सबसे पहले गुलाम वंश है एक आएगा, फिर आएगा खिलजी वंश दो आएगा, फिर आएगा तुगलक वंश पाँच आएगा, फिर सैयद वंश आएगा और फिर आपका लोधी आएगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं मोहम्मद गोरी के आक्रमणों का निम्न में से क्या परिणाम नहीं हुआ। गोरी का जो आक्रमण रहा, पंजाब से लेकर बंगाल तक फिर से उत्तर भारत एक केंद्रीय सत्ता में अधीन हो गया, नहीं ऐसा नहीं हुआ। भू राजस्व से प्राप्त आर्थिक साधन अब प्रत्यक्ष रूप से शासक के हाथों में केंद्रित हो गया, मतलब सीधे राजा के पास जाता था आर्थिक जो भी साधन था। नगरीय क्रांति का सूत्रपात हुआ, तो ये दोनों सही हैं, बाकी ये आपका गलत है, ये परिणाम नहीं था। तुर्कों द्वारा राजपूतों को पराजित करने के कौन से निम्न कारण थे? तुर्कों ने राजपूतों को पराजित किया किस आ, किस कारण? सबसे पहला उनका पृथकतावादी और अनुदार होना, मतलब अलग अलग बट गए थे, वो एक दूसरे की काट ही करते थे। फिर आपका असमानता पर आधारित जाति व्यवस्था पर इन्होंने वार किया और फिर उन्होंने वैज्ञानिक और प्रौद्योगिकी की अवनति थी उस टाइम पे। तो ये सब हैं राजपूतों को पराजित करने के कारण। बाकी शांति और अहिंसा की कोई नीति नहीं थी, मतलब लोग मिलजुल के नहीं रहते थे, तो ये कारण नहीं था, ये पॉजिटिव चीज़ है, बाकी आपकी सारी नेगेटिव वाली।
तो गुलाब वंश के आरंभिक शासकों का निम्न में से कौन सा आ, सही क्रम है? तो यहाँ पे देखिए, देखो सबसे पहले आपका कुतुबुद्दीन ऐबक गौरी छोड़ के गया, फिर फिर आएगा आपका आराम शाह, ज़्यादा नाम नहीं आता इसका, फिर इल्तुतमिश है और फिर आपकी आएगी रजिया सुल्तान। जो आपको दे रखा है उस ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये आंसर है। अलाई दरवाज़ा निम्न में से किसका मुख्य द्वार है? तो ये कुतुब मीनार के अंदर है। तो इसमें है 200 क्वेश्चन, 100 आज करेंगे और 100 करेंगे कल वाली वीडियो में। नेक्स्ट देखिए, हिंदू हिंदुओं द्वारा दिया जाने वाला भूमि कर क्या कहलाता था? इसको कहते थे खराज। युद्ध की लूट में राज्य का एक बटा पाँच भाग जीत लेना, इसको कहते थे खुम्स। मुस्लिमों द्वारा दिया जाने वाला भूमि कर जो होता था इसको उश्र बोलते थे, और मुस्लिमों पर लगने वाला जो धार्मिक कर होता था उसको जकात बोलते थे। दोबारा देख लो, हिंदू लोग जो देते थे अपना भूमि का कर उसको क्या कहते थे? उसको कहते थे खराज। ऑप्शन ए, ऑप्शन नंबर टू। फिर युद्ध की लूट में राज्य का एक बटा पाँच भाग देना, ये होता था खुम्स। मुस्लिम जब भूमि कर देते थे उसको उश्र कहते थे, और मुस्लिमों पर जो धार्मिक कर लगाया जाता था उसको जकात कहते थे। तो ध्यान रखिएगा, ये ऐसे ऑप्शन सही रहेगा, दो एक तीन चार। इब्राहिम लोदी के बारे में क्या चीज़ सही नहीं है? इब्राहिम लोदी एक क्रूर शासक थे और निरंकुश शासक थे, अच्छे नहीं थे ये। महान अफगान अमीरों का खिलाफत थे ये। महान निर्माता कला का पुजारी नहीं था, कोई निर्माता नहीं था। दौलत खान ने काबुल के शासक बाबर को इब्राहिम लोदी को हराने के लिए बुलाया था। मतलब काबुल का जो शासक था वहाँ पे जो बैठा था बाबर, उसको बुलाया गया था इब्राहिम लोदी को हराने के लिए। लोदी वंश है ना सबसे लास्ट में, जैसे गुलाम हो गया, फिर आपका खिलजी वंश हो गया, फिर आपका तुगलक वंश हो गया, फिर सैयद हो गया, फिर लोधी हो गया। तो लोधी को हराने के लिए बहलोल लोधी सॉरी इब्राहिम लोधी को हराने के लिए, अंतिम शासक को हराने के लिए काबुल के शासक बाबर को बुलाया था। ये यहाँ पे बिल्कुल सही है। अमीर खुसरो के संबंध में निम्न में से कौन से सत्य हैं? तो अमीर खुसरो का आपको पता होगा, ये निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे, सूफी संत शेख निजामुद्दीन औलिया के, और ये फिरोज खिलजी के दरबारी कवि भी थे, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के। भारतीय वाद्य यंत्र वीणा और ईरानी वाद्य यंत्र तंबूरा के मिश्रण से इन्होंने सितार का आविष्कार किया। ध्यान रखिएगा, सितार का आविष्कार करने वाले अमीर खुसरो हैं। गयाल खाइकी का भी आविष्कार किया। तो सारे यहाँ पे कथन सही हैं। दिल्ली सल्तनत के पतन के निम्न में से कौन से कारण उत्तरदायी हैं? एक तो दुर्बल प्रशासन रहा है यहाँ पे, दूसरा यहाँ पर तैमूर ने आक्रमण किया, फिर आपकी अधिग्रहण की स्पष्ट नीति नहीं थी, और लास्ट यहाँ पे बात करें तो मिश्रित संस्कृति ना, कोई संस्कृति नहीं उभरी थी, दुर्बल शासन था, तैमूर का आक्रमण था, अधिग्रहण की स्पष्ट नीति का अभाव था। तो ये तीनों सही है। निम्न में से किसका आक्रमण भारत पर किया गया? द्वितीय तुर्क आक्रमण था, ये था आपका मोहम्मद गोरी का। पहला आपका गजनवी वाला है। मोहम्मद गोरी किस वंश के थे? तो ये थे संसबनी वंश के। ध्यान रखिएगा, जो आपके गजनवी हैं वो यामिनी वंश के थे और मोहम्मद गोरी आपके संशबनी वंश के थे। Option number two.
गोरी को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो गोरी को क्या क्या बोला गया? धर्म का ज्वलंत नक्षत्र शहाबुद्दीन इसने अपने आप को बोला, म्यूजुद्दीन बोला, मोहम्मद बिन साम बोला, ये सब चीज़ गोरी को बोली जाती है। गोरी ने 1175 में भारत पर पहला आक्रमण किस राज्य के खिलाफ किया था? ये जब गोरी आए थे 1175 में तो पहला आक्रमण किया था मुल्तानों के खिलाफ, और मुल्तान होते थे करमाती शासक। भारत का वह पहला शासक जिसने मोहम्मद गोरी को पराजित किया, ये थे सोलंकी शासक भीम सेकंड। ध्यान रखिएगा, पृथ्वीराज चौहान मत कर लीजिएगा, ये यहाँ पर सोलंकी शासक थे भीम सेकंड, इन्होंने मोहम्मद गोरी को पराजित किया थे, भारत का पहला शासक था। मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में जो विवाद था उसका मूल कारण क्या था, क्यों लड़ाई हुई थी? ये हुई थी भटिंडा के लिए, जिसे ताबर हिंदा भी कहा जाता था। तो भटिंडा को लेकर मोहम्मद गोरी और चौहान के बीच विवाद का मूल कारण था। मोहम्मद गोरी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण भारतीय आक्रमण कौन सा है? तराइन का दूसरा युद्ध, इसमें गोरी को इसने गोरी ने इसमें गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया था। गोरी और कन्नौज के राजा जयचंद के मध्य ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ जो युद्ध है उसको क्या कहते हैं? ग्यारह सौ चौरानवे पूछ रहा है, ग्यारह सौ इक्यानवे बानवे तराइन का पहला और दूसरा युद्ध। ग्यारह सौ चौरानवे में आपका तंजावर का युद्ध, ये हुआ गोरी और कन्नौज के राजा जयचंद के बीच, ये हुआ था चंदावर का युद्ध। जयचंद ही वो है जिसने गोरी को पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ भड़काया था और ये चाहता था कि गोरी को हरा दे, ये इसको ये लगता था कि तुझे छोड़ देगा, लेकिन ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर के युद्ध में हरा दिया था। उसके बाद गोरी का अंतिम आक्रमण था पंजाब के खोखर लोगों के ऊपर, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं तराइन का दूसरा ऐसा निर्णायक युद्ध समझा जाना चाहिए जिसने भारत पर मुसलमानों की आधारभूत सफलता निश्चित कर दी और बाद में होने वाले आक्रमण इसके परिमाण मात्र थे। ये बोला था वी एस स्मिथ ने, क्योंकि इसमें मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया था। ठीक है, तो बाद में होने वाले आक्रमण इसके परिमाण थे, होने ही थे। और इस यही इसी युद्ध के कारण क्या हुआ था, क्योंकि गोरी सेकंड तुर्की था, तभी मुगल वंश आ, आ, मतलब आपका क्या मुगल कह रही हूँ सॉरी, तुर्को पहला गजनवी था, दूसरा गोरी आ गया था, कुतुबुद्दीन ऐबक को छोड़ गया था जिसने गुलाम वंश की स्थापना की थी, तो तभी मुसलमानों के आधारभूत मानी जाती, तो इस युद्ध ने सफलता निश्चित कर दी कि वही अब मुस्लिम नहीं जाएंगे। मोहम्मद गोरी के किस सेनापति ने बिहार विजय बारह सौ दो और तीन, बंगाल विजय बारह सौ चार पाँच और असम पर आक्रमण बारह सौ छः में किया? ये कौन थे भैया? ये गोरी के सेनापति थे। कौन? ये थे इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी। ध्यान रखिएगा, गोरी के सेनापति ने बिहार विजय, बंगाल विजय और असम पर आक्रमण किए, इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी। भारत में मुस्लिम वंश का संस्थापक मोहम्मद गोरी को माना जाता है, परंतु भारत में स्वतंत्र मुस्लिम राज्य का संस्थापक, मतलब ऐसा साम्राज्य जिसमें मुस्लिम स्वतंत्र रूप से, मुस्लिम नहीं सॉरी, स्वतंत्र रूप से वही बना था मुस्लिम राज्य का संस्थापक, ये कुतुबुद्दीन ऐबक है। वैसे मुस्लिम राज्य का संस्थापक माना जाता है गोरी को। ठीक है, नेक्स्ट है, क्योंकि देखो गोरी चला गया था पृथ्वीराज चौहान को हराने के बाद और फिर इसने कुतुबुद्दीन ऐबक को सौंप दिया था सब कुछ, इसका जनरल था ये। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी के शासक कौन थे? अलाउद्दीन खिलजी ने जब आक्रमण किया देवगिरी पर तो यहाँ पर शासक थे रामचंद्र देव। जब उसने राजस्व प्राप्त किया तो वह शरीयत के नियमों और आदेशों से पूर्णतः स्वतंत्र था। बर्नी ने किस लिए, किस सुल्तान के बारे में कहा? ये कहा अलाउद्दीन खिलजी के बारे में कि भाई वह शरीयत के नियम और आदर्शों से पूर्णतः स्वतंत्र था। सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोत्तम ग्रामीण अधिकारी इसको चौधरी बोलते थे। तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में किस वंश का राज स्थापित हुआ था? तैमूर के बाद आ गए थे यहाँ पे सैयद वंश। निम्न में से किस सुल्तान के दरबार में सबसे ज़्यादा गुलाम थे? तो ये थे फिरोज शाह तुगलक के दरबार में। किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार दिया था? ये भी यहाँ पे क्या है, फिरोज तुगलक है। तो ऊपर भी फिरोज तुगलक है। सबसे अधिक गुलाम मतलब गुलाम बना के रखा, सबसे ज़्यादा रोजगार दिया, रोजगार दिया तो इसका मतलब क्या, अपना गुलाम भी बनाया फिरोज तुगलक ने, रोजगार भी दिया और सबसे ज़्यादा गुलाम भी बनाए। निम्न में से किस सुल्तान ने फलों की गुणवत्ता को सुधारने के उपाय किए थे? ये किए थे फिरोज शाह तुगलक ने। नालंदा विश्वविद्यालय के विनाश का कारण थे मुस्लिम लोग। तबकात ए नासिरी के लेखक कौन है? तबकात ए नासिरी के जो लेखक हैं वो हैं मिनहाज उस सिराज। अलाई दरवाजा का निर्माण ये कराया अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है भाई, उसमें ये कुतुब मीनार में तो अलाई दरवाजा अलाउद्दीन खिलजी ने। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी क्या थी? उसने अपनी राजधानी लाहौर को बनाया था। अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापति में किसकी मंगोलों के विरुद्ध लड़ाई करते हुए हत्या हो गई थी? ये था जफर खां। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं भूमि उत्पाद पर लगने वाले कर कौन कौन से हैं? देखो खराज, खुम्स, उश्र और मुक्ते। तो हमें पता है कि भाई जो ये क्या कहते हैं खराज है, खुम्स है, उश्र है, लेकिन ये नहीं है, ठीक है। मुक्ति, एक सेकेंड, खुम्स नहीं है, खुम्स नहीं है, सॉरी, अभी हम पढ़ के भी आए थे वो मिलान वाला क्वेश्चन। खराज है, उस्र है और मुक्ति है। देखो मिल जाता तो मैं करा देती हूँ, यहीं पे था, ज़्यादा दूर, हाँ ये रहा। हिंदुओं द्वारा जो दिया जाता था वो था आपका खराज। खुम्स तो यहाँ पर युद्ध की लूट का पार्ट है। मुस्लिम देते थे आपका उश्र और धार्मिक कर ये जकात है। तो हिंदू देते थे खराज और मुस्लिम देते थे उश्र, वही पूछा है। और नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, एक तीन चार रहेगा इसका ऑप्शन नंबर डी। तुगलकनामा का रचनाकार कौन है? तुगलकनामा के जो रचनाकार हैं वो हैं आपके अमीर खुसरो। एक सेकेंड देख लेती हूँ मैं इसका, हाँ अमीर खुसरो भाई, ध्यान रखिएगा, option number C. Gulbadan Begum उस टाइम पे नहीं है, अकबर के टाइम पे है, और अलबरूनी अलग है, बरनी जिसे बोलते हैं। तो अमीर खुसरो हैं जिसने तुगलकनामा लिखा। भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको अपना पहल प्रथम अक्ता प्रदान किया था? ये कुतुबुद्दीन ऐबक को छोड़ के चले गए थे। कि सुल्तान के काल में खालिसा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित हुई थी? ये आपका पैमाना का और तोल भाव का दुकानों का ये सब कुछ स्थायी जो है वो अलाउद्दीन खिलजी ने किया था, स्थायी सेना रखी थी और भूमि का आधा भाग कर के रूप में करने को बोला था। टका, शंशगनी और जीतल किन धातुओं के बने होते थे सल्तनत काल के सिक्के? टंका, शशगनी और जीतल। टंका बनी होती थी चांदी की, शशगनी बनी होती थी चांदी की और जीतल होता था तांबे का। तो चांदी, चांदी और तांबा, ऑप्शन ए। अमीर कोही कृषि विभाग नामक एक नया विभाग की सुल्तान के द्वारा शुरू किया गया था। ये क्या था? मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने दरबार में कृषि विभाग के लिए एक नया विभाग खोला गया था जिसे अमीर कोही बोला जाता था। 200 क्वेश्चन है, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, मोस्ट प्रोबेबली एक घंटे का। तो नेक्स्ट हंड्रेड क्वेश्चन हम कल करेंगे। इससे तो काफ़ी सारे क्वेश्चन बनते हैं, आप सभी को पता भी है, मैं आपको दिखा भी देती हूँ कि 200 क्वेश्चन बन रहे हैं इस चैप्टर से। और तो हम ये करेंगे आपका, देखो एक सौ बानवे क्वेश्चन है, उसके बाद आपका सल्तनत काल विजयनगर और अन्य प्रांत आ जाएंगे, जिसमें आपको दक्षिण भारत का सारा यहाँ पर देखने को मिलेगा सल्तनत काल का। तो कल करेंगे बाकी hundred rest of the question. I hope so guys कि आपको वीडियो पसंद आई, पसंद आए तो please like and share and please subscribe the channel also and please share the video. Thank you so much.